मैं आपका दोस्त सुनु सरमा इस वक्त मुझद हूं शिरसा के एसपई ओफिसके बिल्कुल बहार सात्यों मेरे आने का करण हिए क्योंकि एक मिलटरी ओफिस ओफिसर सुसाइट कर लेता है और सुसाइल लेटर में आरोपियों के नाम दे देता है उसके बाद में जो आरोपी है वो गिरफतार अभी तक नहीं होते परिवार वाले दर्दर की ठोकरे खा रहे हैं आज ये सपी साब से मिलने आये थे जानते हैं पूरी कानी क्या है पूरा मामला क्या नमस्कार जी क्या में पूरी कानी क्या बताएं जी मेरा बेटा मिल्टरी में लगा था जी पहले तो वहां उसके सो गया वो बहार निकल गया तो अब बहार था वो प्राइबट जोब कर दा पूपाल सी किस तरह को आया था तो उसके जो में केस का समय उसने कोई उसको हमारे को तो पता नहीं उसको पैसे दिया उने लगने के लिए कुछ है तो हमारे को पूरा पता भी ने कितने पैसे दियोंगे तो उसने वही उस पर कोई प्रेसर डाला तो उसने सुसाइड कर लिया जो पैसे दिये था वो बंदा आगे उसके पैसे लेकर भाग गया तो उसने सुसाइड कर लिया करे रहा हमारे को दाला है तो किया था जी को किया था जी और बाइस तारी तारी को चवो चamanike और जी सब्सक्वार देटर में क्या मुवाहल ने रीकोक्वरंग थी वह यहे थोड़ी से लेके बाग गया तो यह मेरे को प्रसाशन से क्या मांग करना चाहते हैं कि वह हमारे को इंसाफ दे जिसका नाम है वो इसको रेस्ट किया जाए आज एक मन्त होने बाड़ा जी अभी तब को रेस्ट नी किया जी आजी किया नाम है इस बिसकार कर लिए अपैर कर लें वह ने हैं निल एव इंब कि दी आप इसको बहुत ज्यादा दम कि दिया कहरें तो हमें एक मुन कार्भा करें कारे हैं को इसना इनियो हमारी मा की ममता आखिर मा की ममता हो रही है बोलते बोलते आंखों में पानी आ गए साथ यो मिल्टरी में जाबाज ओफिसर किस तरीके से दुखी और परसान होकर सुसाइड कर लेता है और उसके बाद में उनके आरोपियों को खुला छोड़ दिया जाता है अब वो खुले गुम रहे हैं तो गरवालों की मांग है कि उनको जल्दी से जल्दी गिरपतार किया जाए तो सभी साथियों से गुजारी से इस वीडियो को जादा से जादा से जादा सेर करें और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राया कोमेट करके हमें जरूर बताएं धन्यवा सुक्रिया